लोकसबार चुनाफ के लिए प्रचार चरम पर है भाजपा कॉंगरस समेट तमाम दल चुनाफ प्रचार में पूरा जोर लगा रहे हैं इसी सिल्सले में प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी 24 अप्रेल यानि की बुद्वार को भोपाल आएंगे और भाजपा प्रत्याशी आलोक शर्मा के समर्थन में रोट्शो करेंगे प्रेम मोदी के रोट्शो को लेकर आज वानि मंगलवार को पूर्वा अभ्यास किया जाएगा इसकी तैयारियों को देखने के लिए स्वोंवार रात को मोखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने रोट्शो मार्ग का निविक्षन किया मुखे मंत्री मोतिलाल विज्यान महा विद्याले से नान के पेट्रोल पंप तक गए अब मुखे मंत्री का बयान सामने आया है मध्यप्रदेश के सियम मोहन यादव का कहना है कि लोगसभा चुनाफ का दूसरा चबड अब नस्ती का रहा है प्रमात्मा की क्रपा है चुनाओ का दूसरा चलंड सामने आगया है और एक चलंड सफलता के साथ पूरा हुआ यह सश्वी प्रधान मंत्री इस दोरे के साथ अभी तक के मध्यप्रेश में सरवाधिक बार आने वाले प्रधान मंत्री का एक उनका रिकार्ड बन रहा है यह हमारे लिए सोभाग एकी बात है प्रधान मंत्री जब भी आते हैं तो प्रदेश में अभी तक उनके द्वारा दी गई सोगाते हैं अगर अपने हिसाब लगाएं लगबक सवा लाख करोड से ज़ादा की सोगाते तो सिदे सिदे हमको मिली है और उसमें भी इस सो दिन के टैनियोर की बात करेंगे तो 35,000 करोड की पारवती कालेशियन चंबल परियोजना इसी 300 दिन के अंदर एक नई परियोजना जो पश्चिमी मद्वरदेश और राजस्थान को मिला के 17,000 करोड की रेगी और 45,000 करोड की एक परियोजना जो हम सब के लिए केन बेतवा के नाम से जानी जाती जिसमें कई हडल थे वो उसको दूर करने का भी बड़ा इसी के माध्यम से एक रास्ता मिला है मुझे इस बात की प्रसंदता है कि अक्टूबर 2014 में और खास करके सम मिला करके दो अक्टूबर 2023 में गौलियर में 19,000 करोड की ऐसे करके कई लिए भूमी पुजन, लोकारपन, शिलान्यास के पुराने रिकार्ड देखें उसकी तुलना में नए रिकार्ड हम देखेंगे तो माननी प्रधानमंद्री जी के सब छेत्रों में समान रूप से जितना धियान देना चीते मद्धिपदेश का जो हम स्लोगन चला रहे थे कि MP के मन में मोधी और मोधी के मन में MP अकेले रेल्वे का में बताना चाहूंगा कि रेल्वे का 2013 के पेले 1.500 करोड रुपया मात्र हमारे राज्यो को मिलता है आज की स्तिती में 15,000 करोड रुपया रेल्वे प्रतिवर्स अपने इन व्यवस्थाओं के लिए खर्च कर रहे है